ह сложно isle ठोस्तों नमस्कार उपर आपस्वागत है दोस्तों आज में लोग बात करने वाले हैं एक भीमारी के बारे में जिस बीमारी का नाम है सीरदद दोस्तों यह सिर्दर्द हर किसी को एक जैसा नहीं होता है यानि कि किसी को भी सिर्दर्द होता है तो वो अलग-अलग लक्षणों के साथ आता है और अलग-अलग लक्षणों के लिए अलग-अलग मेडिसिन काम आता है दोस्तों आज में लोग इसके बारे हैं पूरी जनकार मिल जाएगी दोस्तों आज हम जिस बीमारी यानि के रोग के बारे बात कर रहे हैं उस रोग का नाम है सिरदर्द इस रोग में अनेक कारण होते हैं मतलब कि ये रोग कभी भी किसी को भी होता है तो अलग-अलग लक्षणों के साथ होता है और इमने लक्षण अनुसार और सधिया यानि की मेडिसिन देनी चाहिए दोस्तो इसमें सबसे पहले आता है ये रोगी का चेहरा या आखे लाल हो और साथ ही सीर में भयांकर दर्द हो तो एकोनेट 30 का प्रयोग करें इसी के साथ साथ दोस्तो सीर के एक भाग में दर्द होने पर भी एकोनेट 30 का प्रयोग किया जाता है इसमें आगे हैं दोस्तों गले की धमनियों में टपकन के साथ सीर दर्द, सीर में रक्त संचे के कारण दर्द, सीर में भारीपन, साथ ही सोने की इक्छा में या दाई और आधा सिसी के दर्द में बेला डोना थट्टी अधिक लावकारी होगी दोस्तों इसमें आगे हैं सराब पीने के कारण उतपन सीर दर्द में नक्स भूमिका काम आएगी नक्स भूमिका के मुल अर्ग की पाँच बुंदे पानी में डाल कर देने से लाब होता है और इसी के साथ सा दोस्तो सराप पिनने के कारण उत्पर सीर दर्द में कार्वो भेज भी काम करता है कार्वो भेज 30 इसमें आगे हैं दोस्तो दाई और के आधा सीसी में दर्द में सेगुनेरिया 30 या सिपिय 30 ये दुनों दवा बहुत ही लाभकार सिध होती है इसमें आगे हैं दोस्तो मांसिक कारौनों से होने वाले बाई और सीर में दर्ध हो तो कोलोसीन 30 दवा बहुत ही लाभकर है इसमें आगे की बात करेतें दोस्तो अनेक परकार के दर्द या आधा सीसी में दर्द में 49 औसधी के मदर टीचर का परियोग करना चाहिए चियनोन्थस मदर टीचर के मतलब चियनोन्थस क्यूँ इसमें आगे हैं दोस्तों मानसिक धर्म रूप जाने के कारण होने वाले इस्तिरियों के सीर दर्द में पलसा तीला थटी लभकारी करती है आगे हैं दोस्तों सीर में भारी पन तनिक सा सीर हिलाते ही सीर में दर्द बढ़ जाना सोभाव में चिलजड़ा पन या चहरा पिला होने के लक्षणों में ब्रायोनिया थटी काम आएगी पुर्वता ब्रॉनिया यानि कि ब्रॉनिया का लक्षण के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं उसी लक्षणों के साथ ही यदि लेटने पर सीर का दर्द बढ़ जाता हो और चलने फिरने में घटता हो तो रक्षक 30 देना चाहिए यह दवा जरूर काम आएगी उमिद करता हूँ दोस्तों आप यह वेडियो अच्छे से और ध्यान से देखे होंगे दोस्तों अगर आपके आसपस कोई ऐसा है या फिर आपको सीर में दर्द है तो सबसे पहले आप देखिए कि आपके अंदर आपके सिद्धर के साथ साथ कौन कौन सी लच्छने है और उन सब लख्षनों में कौन सी दवा काम आएगी दोस्तों अगर आपको इन सब में से कोई भी दवा चाहिए तो मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रख रहा है आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको मेरा वडियो अच्छा लागा होगा तो प्लीज लाइक के जिएगा और धोस्तों इस वीडियो को सेर करना ना भी लो है कियोंकि जितने लोगों उतने लोग अपना पेण कर पाएंगे और हाँ दोस्तों अगर आपको कोई परिशानी है कोई दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए मैं उसका सेलुशन बताऊंगा तो दोस्तों आगे के लिए बेस्ट अफ लग